Hello everyone, welcome to JE classes. मेरा नाम है मोहित शर्मा और हम आज पढ़ेंगे Tool Engineering के बारे में, जिसका Syllabus आज हम इंट्रोडक्शन करने जा रहे हैं। और यह सब्जेक्ट mechanical इंजीनियरिंग 4th सेमेस्टर में होगा आपका, जो कि अपने आप में एक इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। काफ़ी इसके अंदर डिटेल्स हमारे को पढ़ाई जाती है। mechanical इंजीनियर होते होने के नाते तो जो भी मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है, उस सेक्टर के अंदर जो भी मैन्युफैक्चरिंग होती है वो हमारा बेसिकली बच्चों चार तरीके से परफॉर्म होती है। कोई भी आप प्रोडक्ट देखोगे मार्केट में आता है तो उससे पहले जो उसकी मैन्युफैक्चरिंग होती है उसके लिए मेनली चार ही प्रोसेस इस्तेमाल करे जाते हैं। नंबर वन होता है हमारा कास्टिंग। कास्टिंग के अंदर हम प्रोडक्ट को क्या करते हैं, उसका मोल्ड बनाते हैं और उस मोल्ड से क्या करते हैं, उसको ढाल ढलाई के द्वारा हम क्या करते हैं, फाइनल प्रोडक्ट प्राप्त करते हैं। दूसरा तरीका होता है हमारा वेल्डिंग। तो दो पार्ट को आपस में जोड़ के वेल्डिंग करके असेंबली करके उनकी वेल्डिंग के द्वारा हम क्या करते हैं, अपना प्रोडक्ट तैयार करते हैं। और तीसरा हमारा जो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है जो है हमारा Tool Engineering, जो कि आपका आता है 4th सेमेस्टर के अंदर, जो कि एक हमारा तरीका है मैन्युफैक्चरिंग करने का, किसी भी प्रोडक्ट को बनाने का। यानी कि कटिंग के माध्यम से हम क्या करेंगे, मेटल को रिमूव करेंगे अपनी डिजायर्ड शेप के अकॉर्डिंग। जो भी प्रोडक्ट हमारा जिस शेप का होगा, आपका लेथ मशीन हो या ग्राइंडिंग हो या मिलिंग ऑपरेशन हो, जितने भी आपके ऑपरेशंस होते हैं मैन्युफैक्चरिंग के अंदर आपके करीब 10 प्रोसेस होते हैं जहां पर हम मेटल कटिंग करते हैं, यानी कि मेटल के चिप्स फॉर्म करते हैं और मटेरियल को हम अपने डिजायर्ड शेप में ढालते हैं। तो ये सब्जेक्ट उसी के बारे में बात करता है आपका, है ना। तो कास्टिंग आपका अलग क्षेत्र हो गया, वेल्डिंग आपका अलग क्षेत्र हो गया, है ना। और जो आपका ये Tool Engineering है, जिसमें हम अपने टूल के माध्यम से कटिंग फंक्शन परफॉर्म करके फाइनल आपका कोई भी प्रोडक्ट तैयार करते हैं, कोई भी ऑब्जेक्ट तैयार करते हैं, किसी भी मशीन का कोई पार्ट तैयार करते हैं, वो हम करते हैं इस सब्जेक्ट की मदद से, इस सब्जेक्ट की थ्योरीज की मदद से, इस सब्जेक्ट के कॉन्सेप्ट की मदद से। तो सबसे पहले सब्जेक्ट स्टार्ट करने से पहले हमको उसका Syllabus जान लेना है। Syllabus पता होने के बाद ही हम क्या करेंगे, उस सब्जेक्ट की स्टडी सही तरीके से करेंगे और एक हमें एक ऑर्डर मिलेगा कि किस ऑर्डर में हमने सब्जेक्ट को समझना है, ठीक है। तो सब्जेक्ट का Syllabus मैं आपके लेके आया हूँ Tool Engineering का, ठीक है। तो अपने जितने भी दोस्त हैं आप उनको शेयर करें कि भाई Tool Engineering जो है JECLASSES में आपका स्टार्ट होने वाला है, सही है। तो उसका Syllabus हम देखते हैं कि सबसे पहली आपकी यूनिट कौन सी आती है। बेसिकली 5 यूनिट में आपका Syllabus बांटा गया है। तो सबसे पहले जो आपको बात करी गई है वो है आपकी यूनिट नंबर फर्स्ट, जिसका नाम है आपका मेटल कटिंग, जिसमें हम क्या बात करते हैं, मेटल कटिंग के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो ये Syllabus का इंट्रोडक्शन हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहली जो आपकी यूनिट है वो है हमारा क्या, मेटल कटिंग। तो मेटल कटिंग में क्या होता है, आपने लेथ मशीन सभी ने देख रखी होगी। उस लेथ मशीन पे क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट ऑपरेशन परफॉर्म किए जाते हैं। तो जो जो ऑपरेशन परफॉर्म होते हैं लेथ मशीन में, उसमें भी डिफरेंट प्रोसेसेस होते हैं। मान लिया आपको किसी रॉड की क्या करना है, डायामीटर को कम करना है। कोई भी प्रोडक्ट आपका एक बार में तैयार नहीं होता है।
उसके लिए क्या लगते हैं, डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस से होकर उस प्रोडक्ट को गुजरा जाता है। सबसे पहले आपका कोई भी वर्कशॉप है या फिर कोई भी इंडस्ट्री है, वहाँ पर जो भी मैन्युफैक्चरिंग होती है उसमें जो आपका प्रोडक्ट है, पहले आपका क्या आएगा, मटेरियल आता है। सबसे पहले आपका क्या आएगा, मटेरियल आएगा। उसके बाद डिसाइड होगा कि हमको किस तरह का डिजाइन चाहिए, आपके प्रोडक्ट का किस तरह का डिजाइन चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के लिए अगर बात करते हैं हम, तो हम बात करें किसकी, अगर आपको एक शाफ्ट बनानी है किसी कंपनी के लिए, मान लिया अशोक लेलैंड आपका ट्रक बनाती है, तो वहाँ पर क्या होती है, मशीन शाफ्ट्स होती है, आपका इंजन होता है, ठीक है, गियर्स होते हैं। तो ये सब जितने भी पार्ट्स होते हैं, या आपका नट है या बोल्ट है या जो भी स्ट्रक्चर आपका फॉर्म होता है, तो उसमें क्या डिफरेंट डिफरेंट आपके मशीनिंग ऑपरेशन परफॉर्म करे जाते हैं। मशीनिंग ऑपरेशन परफॉर्म होने के बाद भी आपके प्रोडक्ट की क्या करी जाती है, फिनिशिंग की जाती है और फाइनल प्रोडक्ट आपका तैयार किया जाता है। जो भी आपका मार्केट में प्रोडक्ट आता है या कोई भी आपका कंपोनेंट आता है, उस कंपोनेंट की टेस्टिंग परफॉर्म होती है, ठीक है। तो Tool Engineering के अंदर जो होता है, हम बात करते हैं कि मेटल की कटिंग के द्वारा हम उसकी किस तरीके से क्या करते हैं, फाइनल उसका डिजायर्ड शेप कैसे प्राप्त करते हैं, ठीक है। और जो टेस्टिंग की बात है वो आपका जो है डिजाइन क्राइटेरिया डिसाइड होने के बाद हमारी टेस्टिंग हम परफॉर्म करते हैं, ठीक है। तो वो मशीन डिजाइन का आपका पार्ट होता है। इसके अंदर हम बात करते हैं कि मेटल की कटिंग के द्वारा किस तरह से हम फाइनल प्रोडक्ट प्राप्त करते हैं, ठीक है। मेटल कटिंग आपकी की जाती है किसकी मदद से, टूल्स की मदद से। डिफरेंट डिफरेंट तरह के टूल आते हैं। कॉन्सेप्ट क्या है इसका, कॉन्सेप्ट आपका ये है, फॉर एग्जाम्पल अगर आप बात करते हो, मान लिया हमें कोई सब्जी काटनी है, तो हम क्या करते हैं, सब्जी को छोटे-छोटे पीसों में काटते हैं ताकि हमें क्या मिले, एक, एक हमें जो भी डिजायर्ड साइज है सब्जी का जिसे हम खाना है वो हम प्राप्त कर सके। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, नाइफ का इस्तेमाल करते हैं। नाइफ का इस्तेमाल करते हैं हम। तो नाइफ हमारा क्या है, एक तरह का टूल है, एक तरह का कटिंग टूल है। तो वो हमने देखा, सिंपल एक एग्जाम्पल है कि भाई टूल की मदद से हमने डिजायर्ड शेप प्राप्त करी और उसके बाद उसके फर्दर प्रोसेस परफॉर्म करे जाते हैं। उसी प्रकार से क्या होता है, इंडस्ट्री में भी क्या होता है, आपके जो भी आपका फाइनल साइज हमको चाहिए प्रोडक्ट का, या फिर हमको जिस भी शेप का प्रोडक्ट चाहिए, कंपोनेंट चाहिए, तो जैसे आपका कोई भी फेरस मटेरियल है या फिर आपके नॉन फेरस मटेरियल है, दोनों के ऊपर ही हम क्या करते हैं, मशीनिंग परफॉर्म करते हैं, क्योंकि ये दोनों ही तरह के मटेरियल जो हैं कहीं ना कहीं आपके कंपोनेंट के रूप में मशीन के अंदर लगाए जाते हैं। अगर आप किसी भी मशीन के बारे में बात करते हो, जैसे हम बात करें कोई भी आपका इंजन है, तो इंजन के अंदर जो भी आपका छोटे-छोटे पार्ट हैं उनकी क्या करी जाती है, मशीनिंग करी जाती है, ताकि हम क्या करें, पर्टिकुलर डायमीटर, पर्टिकुलर लेंथ, ठीक है, उसका क्या ले सके, कंपोनेंट हम प्राप्त कर सके। तो कटिंग जो आपकी पहली यूनिट है उसके अंदर हम सीखते हैं कि मेटल को किस तरह से कट किया जाता है, मेटल की कटिंग एक्शन किस तरह से परफॉर्म की जाती है, ठीक है। जैसे आपका फॉर एग्जांपल है टर्निंग ऑपरेशन, तो वर्कशॉप पे आपने टर्निंग ऑपरेशन होते हुए देखा होगा लेथ मशीन के ऊपर, जिसके अंदर क्या करते हैं हम, टर्निंग में एक रॉड होती है हमारी जिसमें हमें चक पे लगा देते हैं लेथ पे, और उसका क्या करते हैं, धीरे धीरे डायमीटर को कम करते हैं।
है ना। तो उसमें क्या होता है, हमारी लेथ मशीन में चक रोटेट करता है और उसमें टूल लगा रहता है एक हमारा सिंगल पॉइंट कटिंग टूल के नाम से जाना जाता है, जो वो टूल हमारा जाना जाता है सिंगल पॉइंट कटिंग टूल के नाम से। आपने ग्राइंडिंग मशीन भी देखी होगी, उस ग्राइंडिंग मशीन में क्या होता है, मल्टीपल टूल होते हैं, ठीक है। तो आपके टूल भी क्या होते हैं, अलग-अलग पॉइंट के हिसाब से कटिंग करते हैं। सिंगल पॉइंट से भी कटिंग हो सकती है और आपका मल्टीपल पॉइंट से। जैसे आपकी आरी होती है, हम लकड़ी काट रहे हैं आरी से, तो लकड़ी पे क्या हो रहा है, हम मशीनिंग ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे हैं किसकी मदद से, आरी की मदद से। तो आरी में क्या होते हैं, आपके मल्टीपल पॉइंट्स कट्स होते हैं, तो इसको बोलते हैं हम क्या, मल्टी पॉइंट कटिंग टूल। तो वहाँ पर भी कटिंग एक्शन परफॉर्म होता है, ठीक है ना। तो ऐसे ही जो मेटल की कटिंग है वो आप सिंगल पॉइंट कटिंग टूल से करते हैं, ठीक है। तो मटेल, मेटल कटिंग के अंदर हमको ये देखना है कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के हमारे कौन-कौन से प्रोसेसेस हैं, उनके बारे में पढ़ना है। उसके बाद कटिंग फ्लूइड्स के बारे में जानकारी होनी चाहिए। सबसे पहले ये पता हो कि कटिंग फ्लूइड हमारा होता क्या है, तो कटिंग फ्लूइड का और हमारा उसका फंक्शन क्या है। तो कटिंग फ्लूइड्स जो होते हैं हमारे किसी भी मशीनिंग ऑपरेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। कोई भी मशीनिंग प्रोसेस हो, कटिंग फ्लूइड्स के बिना वो हमारी पॉसिबल नहीं हो पाती। पॉसिबल अगर होती भी है तो हमारा वहां पे क्या होते हैं, काफी सारे डिफेक्ट्स आ जाते हैं हमारे प्रोडक्ट में, क्योंकि कटिंग फ्लूइड के फंक्शन ही इस तरह के हैं। कटिंग फ्लूइड्स हमारा क्या क्या एक्शन परफॉर्म करता है, सबसे पहला एक्शन परफॉर्म करता है, जब भी आपकी मेटल कटिंग होगी तो वहां पर क्या होता है कि एक हाई एनर्जी हमको चाहिए होती है, अधिक ऊर्जा का इस्तेमाल करके हम क्या करते हैं, मेटल की कटिंग एक्शन को परफॉर्म करते हैं। तो जब हम एनर्जी हम दे रहे होते हैं वहां पर, तो उससे हमारे जो भी कंपोनेंट जिसकी हम कटिंग कर रहे हैं उसका टेम्परेचर क्या होता है, कॉमन सेंस की बात है कि टेम्परेचर हमारा उसका इंक्रीज करता रहता है। तो टेम्परेचर इंक्रीज करने की वजह से मटेरियल के अंदर डिफेक्ट आने की प्रोबेबिलिटी क्या होती है, बढ़नी स्टार्ट हो जाती है। तो हम नहीं चाहते कि हमारा जो कटिंग टूल है और जो उसकी हम कटिंग कर रहे हैं, देखो दो पार्ट है मेटल कटिंग में, एक आपका कटिंग करने वाला जिसको हम कहते हैं कटिंग टूल, जिसकी मदद से कटिंग ऑपरेशन परफॉर्म हमारी की जाएगी, और दूसरा हमारा क्या होता है, कोई भी कंपोनेंट, कोई भी जो आपका रॉ रॉड है उसकी हमें क्या करनी है, कटिंग करनी है। तो दो ऑब्जेक्ट होते हैं, और तीसरी चीज होती है जिस मशीन के ऊपर हम कटिंग एक्शन को परफॉर्म कर रहे हैं। तो अगर आपको इन तीनों की चीज की नॉलेज है हमारे को, कटिंग टूल की, नंबर टू कि जिस मटेरियल की हम कटिंग कर रहे हैं उसकी प्रॉपर्टीज, और तीसरा हम किस मशीन से कटिंग कर रहे हैं। तो बेसिकली इस पूरे चैप्टर में इन तीनों के बारे में ही बात होगी, ठीक है ना, कि हम किस टूल से मशीनिंग कर रहे हैं, सेकंड कि हमारा जिसको हम कटिंग कर रहे हैं उस मटेरियल की प्रॉपर्टीज क्या है, और तीसरा किस मशीन के द्वारा हम कटिंग एक्शन परफॉर्म कर रहे हैं। तो अभी से सिलेबस मैं बता रहा हूं, अभी से जब हम पढ़ेंगे आगे आने वाले लेक्चरों में, तो आप अपना माइंड सेटअप करें इस तरीके से कि यहाँ पर जो मशीनिंग है वो तीन पार्टों में रहती है, तीन उसके आईज व्यूज हो सकते हैं, तीन पॉइंट ऑफ व्यू हो सकते हैं। सबसे पहला जो फोकस होता है वो पहला फोकस होता है कि हम किस टूल से कटिंग एक्शन परफॉर्म करेंगे। दूसरी बात होती है हमारी कि हम किस मटेरियल की कटिंग एक्शन परफॉर्म करवा रहे हैं, और तीसरी बात होती है कि किस मशीन के द्वारा हमको इस पर्टिकुलर मटेरियल की कटिंग करने में क्या होगी, एडवांटेज होगी। मेटल कटिंग करने के लिए किसी भी ऑब्जेक्ट को बनाने के लिए हम डिफरेंट मशीन का यूज कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि कोई एक ही मशीन है जो हमको पर्टिकुलर प्रोडक्ट बना के देगी। आजकल मार्केट में डिफरेंट तरह की मशीन्स आती हैं जो हमारी क्या होती हैं, डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स को बना सकती हैं, लेकिन वो हमारे ऊपर चॉइस होती है कि हम किस मशीन का यूज करके मेटल कटिंग को परफॉर्म करेंगे। जो मेटल कटिंग जो होती है वो आपकी चिप्स की फॉर्म में हम नापते हैं कि हम क्या करते हैं, छोटा छोटा क्या करते हैं, मटेरियल के छोटे छोटे पार्ट को क्या करते हैं, रिमूव करते हैं और धीरे धीरे अपनी डिजायर्ड शेप की ओर बढ़ते हैं। ठीक है, तो कटिंग फ्लूइड्स क्या काम करते हैं, सबसे पहला काम करते हैं जब दोनों ही टूल आपका और जो आपका जिसकी मशीनिंग कर रहे हो तो उनका क्या होता है, कॉन्टैक्ट आपस में होता है, वहाँ पर फ्रिक्शन जनरेट होता है, घर्षण बल वहाँ पर बहुत ज्यादा जनरेट होता है, जिसकी वजह से उसका टेम्परेचर क्या होता है, कंपोनेंट का और आपके टूल का क्या होता है, इंक्रीज होने लगता है। जब भी आप वर्कशॉप में गए होगे तो आपने देखा होगा कि वहाँ पर क्या होता है, टेम्परेचर ज्यादा रहता है, गर्मी का एहसास होता है। ये गर्मी कहाँ से आ रही है, जो भी मशीनिंग एक्शन परफॉर्म होता है वहाँ पर जो टूल है आपका और जिसकी कंपोनेंट की मशीनिंग हम कर रहे हैं उसके बीच में क्या रहता है, घर्षण बल होता है, जिसकी वजह से टेम्परेचर आपके कंपोनेंट और टूल दोनों का ही बढ़ता है। तो इस टेम्परेचर को कम करने के लिए किसका इस्तेमाल करते हैं हम, कटिंग फ्लूइड्स का इस्तेमाल करते हैं। तो कटिंग फ्लूइड्स के रूप में कौन-कौन यूज हो सकता है, आपका कोई भी वाटर यूज कर सकते हैं। वाटर हमारा क्या होता है, एज ए कूलेंट काम कर सकता है, लेकिन हर मटेरियल के साथ, हर टूल के साथ आप वाटर यूज नहीं करेंगे, कहीं पे हमको ऑयल भी यूज करना पड़ेगा। तो डिफरेंट टाइप के कटिंग फ्लूइड्स होते हैं जो हमें यहाँ पर कवर करेंगे इस यूनिट के अंदर कि कौन-कौन से फ्लूइड्स हमारे यूज होते हैं पर्टिकुलर मशीनिंग ऑपरेशन के लिए और डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल के लिए। ये अलग-अलग होते हैं, एक नहीं होते कि आप एक ही फ्लूइड से हम क्या कर सकते हैं, कटिंग एक्शन को परफॉर्म कर सकते हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट आपके फ्लूइड्स यूज होते हैं किसके लिए, मेटल कटिंग के दौरान। दूसरा इसका फंक्शन होता है क्या, जो भी आपका घर्षण बल हो रहा है उसको कम करना, यानी कि जो कटिंग फ्लूइड है वो क्या काम करे, लुब्रिकेशन का काम करे वहां पर। तो कटिंग फ्लूइड जो है आपके ये दो मेन एक्शन परफॉर्म करता है, और जो भी एक्शन है वो हम इस यूनिट के अंदर देखेंगे। तीसरी बात आ गई देखो टूल वियर की। अभी बात कर रहे थे मेटल कटिंग की, अब आता है, अब हम फोकस करेंगे कि टूल वियर। जब हम मेटल की कटिंग करते हैं तो वहां पर टूल का वियर होता है, यानी कि टूल क्या होता है हमारा, जैसे आप पेंसिल से क्या करते हैं, कटर से पेंसिल छीलते हैं, तो वहां पर भी क्या है आपका मेटल कटिंग ऑपरेशन है वो। हम वहां पर वुड को क्या कर रहे हैं, उसकी कटिंग कर रहे हैं। हमने पेंसिल शार्पनर से छीली, अब वहां पर हमको क्या मिल गई, नोक मिल गई। जब हम पेंसिल से लिखना स्टार्ट करते हैं तो जो ये हमारे नोक है ये क्या धीरे धीरे जब पेज पे चलती है तो क्या होती रहती है, इसकी शार्पनेस, इसका नुकीलापन क्या होता रहता है, धीरे धीरे कम होता रहता है। जैसे जितना ज्यादा आप लिखते जाओगे आपका जो है नोक क्या है वो घिसती चली जाएगी। उसी के तरीके से क्या होता है, जब टूल हमारा मटेरियल के साथ किसमें आता है, घर्षण बल में आता है, तो हमारा टूल भी क्या करता है, घिसना स्टार्ट करता है, और उसका क्या होता है, उसी को बोलते हैं हम क्या, टूल वियर।
उसी को क्या बोला जाता है, टूल वियर। तो टूल वियर कितने टाइप का होता है और किस मशीनिंग में किस तरीके से होता है, वो हम पढ़ेंगे यूनिट नंबर फर्स्ट के अंदर। तो यूनिट फर्स्ट है जो है आपकी वो पूरी किसके बारे में, मेटल कटिंग के बारे में, कि किस तरह से मेटल की कटिंग एक्शन को परफॉर्म करते हैं। काफी कॉम्प्लेक्स पैरामीटर्स इस यूनिट के अंदर यूज होते हैं, तो अच्छी तरीके से इसको पढ़ाया जाएगा, आपको सारे पैरामीटर हम यहाँ पर क्लियर करेंगे। ठीक है, बात करते हैं यूनिट नंबर टू की। यूनिट टू जो है वो हमारा यूनिट फर्स्ट का ही सेकंड पार्ट आप मान के चलो, लेकिन इसको यूनिट सेकंड में डाला गया है। इसके अंदर हमारे बात करी गई है कि कौन कौन सी मशीनेबिलिटी क्या होती है, टूल मटेरियल्स कौन से होते हैं और कटिंग टूल की ज्योमेट्री कैसी होती है। देखो बहुत ही बढ़िया टॉपिक है कटिंग टूल की ज्योमेट्री। हर mechanical इंजीनियरिंग इंजीनियर्स को कोई भी आप इंटरव्यू देने जाओगे तो इस सब्जेक्ट का ये टॉपिक बहुत फेमस है कि कटिंग टूल की ज्योमेट्री। ठीक है, तो कटिंग टूल की ज्योमेट्री किस तरीके से होती है, कौन कौन से वहां पर एंगल होते हैं। छह से सात एंगल आपके कटिंग टूल ज्योमेट्री के होते हैं और काफी कॉम्प्लेक्स इसकी क्या होती है, ज्योमेट्री होती है, जिसको हम अच्छी तरीके से क्लियर करेंगे। बेसिकली हम क्या करेंगे, कटिंग टूल ज्योमेट्री को बहुत अच्छी तरीके से समझेंगे, जिससे हमें पूरा मेटल कटिंग क्या होगा समझ में आएगा। क्योंकि कटिंग टूल ज्योमेट्री क्या है आपका अपने आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और एवरी टाइम हर बार क्या होता है इस क्वेश्चन को जरूर पूछता है, पूछा जाता है। ठीक है ना, तो ये क्वेश्चन आपका कटिंग टूल ज्योमेट्री काफी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हम पढ़ेंगे इसके अंदर टूल मटेरियल्स कि जो हमारे टूल्स है, चाहे मिलिंग का टूल हो, ग्राइंडिंग का टूल हो, टर्निंग का टूल हो, ब्रोचिंग का टूल हो, तो जितने भी आपके मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेसेस होते हैं, नौ से दस प्रोसेस जितने भी होते हैं उनमें अलग-अलग टूल हमारे यूज किए जाते हैं। टर्निंग का टूल है, सिंगल पॉइंट कटिंग टूल है, तो किस मटेरियल का बनाते हैं, डायमंड का बना सकते हैं, ठीक है ना, हाई स्पीड स्टील का बना सकते हैं, हाई कार्बन स्टील का बना सकते हैं। और अब क्या है, मटेरियल साइंस में रिसर्च होने के बाद हमने डायमंड के जैसा ही एक आपका कटिंग टूल जनरेट करा, जिसको कहते हैं हम क्या, सीबीएन टूल। ठीक है, तो डिफरेंट टाइप के टूल्स यहाँ पर हमको पढ़ने हैं और एग्जाम में जो है ये टूल मटेरियल और कटिंग टूल ज्योमेट्री, यहाँ से क्वेश्चन आना आपका तय होता है। ठीक है, तो इन इन टॉपिक्स के ऊपर जो है हम खास तरीके से क्या करेंगे, स्टडी करेंगे। अब बात करते हैं अपनी यूनिट नंबर थ्री की, जो बात करती है किसके बारे में, डाइस के बारे में। तो यहाँ पर आपका मेटल कटिंग से थोड़ा सा शिफ्ट होकर अब हम आते हैं किसकी तरफ को, पंचिंग और ब्लैंकिंग की तरफ से। जैसे मान लिया आपको कोई भी क्या बनाना है, आपको कोई भी डाइस और पंचिंग की मदद से कोई ब्लैंक तैयार करना है, तो हम किसका इस्तेमाल करते हैं, पंचिंग और डाइस का। तो पंचिंग और डाई में क्या होता है कि ऊपर से हमारा क्या होता है, पंच लगाते हैं, यानी कि इंपैक्ट फोर्स का इस्तेमाल करके शियरिंग एक्शन का परफॉर्म करके मेटल की क्या करते हैं, कटिंग करते हैं। और ये हमारा किसमें यूज होता है, मास प्रोडक्शन में। जब हमको प्रोडक्ट्स क्या चाहिए होते हैं, काफी ज्यादा नंबर में यूज करने होते हैं, तो हम किसका इस्तेमाल करते हैं, पंचिंग और डाइस का। सही है, तो ये हमारा जो है काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पंचिंग और डाई। इसके अंदर हमारे दो सेक्टर चलते हैं कि डाई का डिजाइन होता है एक तो हमारा, और एक हमारा पंच का डिजाइन। किस तरह से क्लियरेंस दी जाती है पंचिंग के दौरान हमारा, और पंचिंग और ब्लैंकिंग इन दोनों में क्या अंतर है हमारा। तो कोई भी जो शीट ऑपरेशंस होते हैं, जितने भी आपकी कोई शीट है हमें उसमें होल करना है, तो हम कौन सा एक्शन परफॉर्म करेंगे, पंचिंग एक्शन परफॉर्म करेंगे। अगर हमें किसी शीट से कोई डिजायर्ड डायामीटर का क्या चाहिए, एक ब्लैंक चाहिए आगे फर्दर ऑपरेशन करने के लिए। तो हम कौन सा ऑपरेशन करेंगे, ब्लैंकिंग ऑपरेशन वहाँ पर परफॉर्म करेंगे। तो इसमें पढ़ाएँगे कि कितने तरह की डाइज होती है और उनका कंस्ट्रक्शन हम किस तरीके से करते हैं, ठीक है। तो डाई क्या होता है, अपने आप में काफी एक्सपेंसिव प्रोडक्ट होता है, क्योंकि इसकी डिजाइनिंग क्या है, कॉम्प्लेक्स होती है और इसमें काफी ज्यादा टॉलरेंस का ध्यान रखा जाता है, क्योंकि जो भी प्रोडक्ट बनेगा आपका वो बिल्कुल सिमिलर बनेगा, कैसा, जैसी आपकी डाई होगी। तो डाई के लिए इसलिए क्या है कि कॉम्प्लेक्स डाइज होती है हमारी, और इसलिए इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग कंस्ट्रक्शन है वो भी क्या होती है, कॉम्प्लेक्स होती है। अब डाइज भी हमारी काफी तरह की होती है कि जिसके अंदर क्या होता है कि एक ऐसी डाई है जिसके अंदर सिर्फ एक ही ऑपरेशन परफॉर्म किया जा सकता है, जो एक ही तरह की प्रोडक्ट बना सकती है। कुछ डाइज ऐसी होती है जिसमें क्या हो सकता है, मल्टीपल आप रोल प्ले करती हैं। आपको मान लिया कि फॉर्मिंग भी चाहिए और साथ के साथ पंचिंग भी चाहिए, तो वहाँ पर हमारा कौन सी यूज होती है, कॉम्बिनेशन डाई होती है। कुछ प्रोग्रेसिव डाइज होती हैं जहाँ पर हमको क्या चाहिए, एक आपने <clears throat> blank काटा, उस ब्लैंक में भी क्या चाहिए हमको, एक होल चाहिए, तो वहाँ पर भी हम क्या करेंगे, हमारा वहाँ पर प्रोग्रेसिव डाई का यूज करेंगे। तो जो यूनिट थ्री है आपका वो पंचिंग और सिर्फ डाई के ऊपर फोकस करती है, जिसके अंदर हम शेयरिंग ऑपरेशन के माध्यम से पंचिंग और ब्लैंकिंग ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं। तो ये तो बात हुई यूनिट नंबर थ्री की। फिर यूनिट फोर भी यूनिट थ्री का ही पार्ट की तरह है, जिसके अंदर हमें डाई डिजाइन के फंडामेंटल्स देखने हैं कि क्या-क्या हमारे रिक्वायरमेंट पैरामीटर्स होते हैं डाई डिजाइनिंग के दौरान, ठीक है, क्या हमें उसका डायमीटर रखना है, कितनी लंबाई की डाई हमको बनानी है और किस तरह से उसकी फिक्सिंग करी जाएगी विद the blank. तो हम वहाँ पर देखेंगे यूनिट नंबर फोर में आपका डाई डिजाइन के फंडामेंटल्स, ठीक है। तो जो डाई है आपकी वो ही क्या बना रही है आपका, उसी के आधार पर आपका प्रोडक्ट बनेगा। तो जो भी हमारा फंडामेंटल है डाई डिजाइन के ऊपर वो सारा क्या है, यूनिट फोर के अंदर है। तो यूनिट फोर के अंदर आपके ज्यादा टॉपिक नहीं है, सिर्फ एक ही टॉपिक है कि डाई डिजाइन के कौन-कौन से फंडामेंटल्स हमको कवर करने हैं, ठीक है ना। तो यूनिट फोर हमें कवर करेंगे जो यूनिट थ्री से ही क्या है, मैच होती हुई है। ऐसे यूनिट फर्स्ट का जो पार्ट था वो यूनिट टू में हमें मिलता हुआ दिखेगा। यूनिट फर्स्ट जो है आपकी मेटल कटिंग के बारे में थी, तो उसी का जो थोड़ा सा पार्ट है जो आपका टूल आपकी बात करता है कटिंग टूल मटेरियल के बारे में, और हमारा कौन-कौन से मटेरियल्स की हम कटिंग करते हैं वो आपका यूनिट टू में यहाँ पर डाला गया है। तो सारी की सारी हमें यूनिट्स जो है अच्छे से हम कवर करेंगे। अब बात करें अगर यूनिट फाइव की, तो यूनिट फर्स्ट में भी कटिंग के बारे में बात थी, यूनिट टू में भी कटिंग के बारे में बात है, और यूनिट थ्री में आपकी पंचिंग और ब्लैंकिंग ऑपरेशन से संबंधित यहाँ पर, अ, जानकारी हमको मिलेगी। और यूनिट फाइव के अंदर हम पढ़ेंगे अब फॉर्मिंग के बारे में। तो ऐसा जो आपका मैंने बताया था शुरू में, जो मैन्युफैक्चरिंग की जाती है वो बेसिकली चार तरीके से ही होती है। पहला आपका कास्टिंग, दूसरा वेल्डिंग, तीसरा आपका मेटल कटिंग, कटिंग के द्वारा, या चौथा आपका फॉर्मिंग यानी कि शेप चेंज करके। कास्टिंग में आपका क्या होता है कि हम किसी मोल्ड की मदद से मेटल को पिघलाकर उसको उसके ढांचे में ढाल देते हैं, ठीक है ना, कास्टिंग के द्वारा। कास्टिंग में आपका क्या होता है, मेटल को पिघलाते हैं हम, ठीक है। वेल्डिंग के अंदर, वेल्डिंग तो सबने देखी हुई है, वेल्डिंग में क्या करते हैं, पार्ट बाय पार्ट जोड़ के फिर हम क्या करते हैं, फाइनल कोई भी प्रोडक्ट आपका बनाते हैं। तीसरा तरीका है मैन्युफैक्चरिंग करने का, प्रोडक्ट बनाने का, कंपोनेंट तैयार करने का, वो है आपका कटिंग ऑपरेशन, यानी कटिंग के माध्यम से, यानी मेटल को धीरे धीरे रिमूव करके अपनी डिजायर्ड शेप में लाके हम क्या करते हैं, कंपोनेंट तैयार करते हैं। और आपका जो फाइनल ऑपरेशन है फॉर्मिंग, यानी कि जिसमें उसकी शेप को क्या करते हैं, फोर्सफुली क्या करते हैं, बदलते हैं। जैसे कोई आपका क्या है, आपने कोई पेन लिया, उसको क्या कर दिया, बैंड कर दिया, हमको बैंड चाहिए था किसी चीज का, कोई वायर लिया सीधा, कोई रॉड थी सीधी, उसको क्या करते हैं, बैंड करते हैं, ठीक है। तो वो से कहते हैं हम क्या, फॉर्मिंग। फोर्स लगाया और वो बैंड हो गई, और अगर फोर्स अगर हम दोबारा करते हैं तो वापस वो क्या आते हैं, सीधी। तो इस तरीके को क्या कहते हैं, फॉर्मिंग कहते हैं। तो फॉर्मिंग के अंदर आपके बेंडिंग है जैसे किसी तरीके का, या वायर ड्राइंग ऑपरेशन है, जिसमें हम क्या करते हैं, बड़े डायमीटर का जो भी वायर है उसको क्या करते हैं, स्मॉल डायमीटर में कन्वर्ट करते हैं। तो इस फिफ्थ यूनिट के अंदर आपको फॉर्मिंग ऑपरेशन पढ़ाए जाएंगे, डिफरेंट टाइप के फॉर्मिंग क्या है, ड्राइंग हमारी क्या होती है, ठीक है, कौन कौन से टूल यूज होते हैं हमारे किसके लिए, फॉर्मिंग के लिए। और इसमें जो डाइज लगती हैं, जैसे आपका पंचिंग और ब्लैंकिंग में डाइज होती हैं, उससे थोड़ी अलग तरह की डाइज यूज होती है हमारी किसमें, फॉर्मिंग ऑपरेशन के अंदर। तो जो वायर ड्राइंग ऑपरेशन है वो भी हमारा क्या है, एक फॉर्मिंग ऑपरेशन है। बेंडिंग हमारा क्या है, फॉर्मिंग ऑपरेशन है। तो फॉर्मिंग ऑपरेशन के अंदर हम क्या करते हैं, फोर्स लगाकर मटेरियल की क्या करते हैं, शेप को क्या कर लेते हैं, चेंज कर लेते हैं। जैसे आपका कोई भी क्या है, हमें कैन बनानी है जिसमें कोल्ड ड्रिंक पीते हैं हम, वो कैन बनानी है, तो उस कैन की क्या करते हैं, सबसे पहले उस कैन का ब्लैंक बनाते हैं। ब्लैंक किससे बनेगा, ब्लैंक बनेगा पंचिंग से। पंचिंग से, ब्लैंकिंग से हमने क्या बना दिया, एक ब्लैंक बना दिया। अब उस ब्लैंकिंग पे जब हम फोर्स लगाते हैं ऊपर से, तो एक कप शेप की क्या बनाते हैं, डाई बना लेते हैं। एक कप शेप की क्या बना लेते हैं, डाई बना लेते हैं। जब ऊपर से फोर्स लगता है तो वो पूरी की पूरा कप की शेप कौन लेने लगता है, आपका कैन लेने लगता है। तो जो आपका कप ड्राइंग है, कैन की ड्राइंग है, वो भी हमारा किसके अंदर आती है, फॉर्मिंग के अंदर आती है, ड्राइंग के अंदर आती है। तो उसकी डाइज हमारी किस तरीके से बनती है और क्या-क्या उसके पैरामीटर्स होते हैं, वो हमारा यूनिट नंबर फाइव के अंदर है। तो हमें यहाँ समझ में ये आया कि Tool Engineering के अंदर हमको जो पढ़ना है इन पांचों यूनिट के अंदर, तो पहली यूनिट जो है आपकी वो बात करती है किसके बारे में, मेटल कटिंग के बारे में, यानी कि मेटल को धीरे-धीरे उसके क्या करेंगे, छीलेंगे मटेरियल को, उसको चिप्स के फॉर्म में हम क्या करेंगे, रिमूव करेंगे और अपना फाइनल प्रोडक्ट प्राप्त करेंगे। तो यूनिट फर्स्ट और सेकंड आपकी मिलती जुलती सी है, दोनों ही यूनिट क्या है, दोनों यूनिट के कॉन्सेप्ट क्या है, आपस में क्या करते हैं, मैच करते हैं। और उसी तरीके से आपका यूनिट नंबर थ्री थी, यूनिट थ्री में क्या है, यूनिट थ्री में हमारा डाइस और यूनिट फोर में भी डाइस के बारे में। तो यूनिट थ्री और यूनिट फोर के कॉन्सेप्ट भी आपके क्या करेंगे, मैच करेंगे, जो कि हमारे लिए क्या है, एक एडवांटेज है, क्योंकि यूनिट फर्स्ट और यूनिट सेकंड और यूनिट थर्ड और यूनिट फोर्थ सेम तरह के कॉन्सेप्ट रहेंगे, तो हमको एडवांटेज रहेगा समझने के अंदर। और जो लास्ट यूनिट है उसमें बदलाव हुआ है, वो हमारी किसके बारे में पढ़ाया जाएगा हमको, बेंडिंग के बारे में, वायर ड्राइंग के बारे में, कप ड्राइंग के बारे में, किस तरह से हम मटेरियल को क्या करते हैं, ढालते हैं इसके अंदर, ठीक है। तो ये बात हुई हमारी Syllabus के बारे में। तो हमारा जो ये कोर्स है हम स्टार्ट करने वाले हैं, तो काफ़ी अच्छी तरीके से डिटेल में Tool Engineering को कवर किया जाएगा, ठीक है। तो आपको अगर कोई भी फर्दर ऑपरेशन आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप हमारे आज ही टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए। जो भी हमारे क्लास के शेड्यूल है और रिलेटेड इन्फॉर्मेशन रहती हैं और जो भी हमारे नोट्स हैं वो हम अपने JEC पॉलिटेक्निक सेमेस्टर क्लास के टेलीग्राम चैनल पर हम प्रोवाइड करते हैं। अगर आपको फिर भी कोई आपको आपको क्वेरी हो तो आप हमारे को कॉल भी कर सकते हैं इस वाले नंबर पे, ठीक है। हमारी ऐप भी है हमारे कोचिंग की, तो JE CLASSES के नाम से हमारी ये ऐप है, आप इसको प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे जितने भी कोर्सेज हैं वो इसी ऐप पर हमारे अवेलेबल रहते हैं और जो भी कोचिंग का मटेरियल आपको नोट्स मिलेंगे वो भी इसी हमारी ऐप पे मिलेगी। तो ये ऐप को आपको कंपलसरी है कि आप इसको डाउनलोड करें, क्योंकि आपका जो भी वीडियो लेक्चर्स हैं वो हमारे यहीं पर अपलोड होते हैं और यहीं से हमारा कंटेंट क्या होता है डिलीवर होता है आप, आप सब बच्चों तक। और जो भी आपके फ्रेंड्स हैं आप उनको शेयर कीजिए इस ऐप के बारे में, ताकि वो भी हमारे कंटेंट का लाभ उठा सके, ठीक है। तो आपके लिए कंटेंट स्पेशली तैयार किया जा रहा है जो हमारा JEC ऐप पर आपका अवेलेबल है, ठीक है। तो ये बात हुई हमारी किसकी Syllabus के बारे में। तो स्टार्ट करेंगे अपने Syllabus को नई तरीके से, नई ऊर्जा के साथ। तब तक के लिए thank you.